हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है Didi Ki Recipe में। आज हम बनाएँगे egg bhurji, वो भी gravy wali। तो बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि egg bhurji की रेसिपी दीजिए, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। और उससे पहले मेरे वीडियो को प्लीज़ आप लाइक करना, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि मेरी ऐसी ऐसी रेसिपी आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले कढ़ाई में दो चम्मच तेल लेना है और अंडे फोड़ के डाल देना। तो यहाँ पे अंडे मैंने सात से आठ लिए हैं, तो अंडे की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसे सबसे पहले अच्छे से डालने के बाद थोड़ा सा नमक और गरम मसाला डाल के सिंपली इसे क्या करना है, पका लेना है जब तक ये अंडा अच्छे से सूख ना जाए। तो पलटे से हमेशा इसे चलाते रहना क्योंकि अंडे ये पैन में बहुत जल्दी चिपकने लगते हैं। तो इस तरह से इसे हमेशा मिक्स करते रहना। अब देखेंगे थोड़ी देर में ये सूख जाएगा, तो अच्छे से इसे हम मिक्स करते हुए पकाएँगे। आप देख सकते हैं ये सूख गया है, लेकिन इसका मॉइस्चर एकदम से रिलीज़ कर देना है ताकि इसका, इससे में स्मेल ना आए, इसलिए अंडों, अंडे की स्मेल चली जाएगी, इसलिए इसे पूरा अच्छी तरह से सुखा लीजिए। इसे मैंने देखिए एक दूसरे बर्तन में निकाल लिया है। अब उसी कढ़ाई में हम फिर से तेल लेंगे और यहाँ पे जैसे ही दो चम्मच मैंने तेल लिया है, गर्म हो जाता है, उसमें तेज़पत्ता ऐड करेंगे, कुछ हरी मिर्च और लाल मिर्च ऐड कर देंगे जितना हम तीखा खाते हैं। और यहाँ पे मैंने लिए हैं चार से पाँच प्याज, जिसे रफली इस तरह से चॉप कर लेना है इस तरह, और इसे मिक्स करते रहेंगे जब तक ये सुनहरा ना हो जाए तब तक इसे चलाते रहेंगे फ्रेंड्स। और जैसे ही ये सुनहरा हो जाएगा तो हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, एक चम्मच, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर हम डालेंगे कलर के लिए। और इन मसालों को हमें फ्रेंड्स धीमी आंच पे भुनना है ताकि मसाले हमारे जले नहीं। तो धीमी आंच पे इसे भुनेंगे तब तक इनका तेल रिलीज़ ना हो जाए, तब तक कि मसाले अच्छे से पक ना जाए। तो धीमी आंच पे इसे भुनते रहेंगे मसाले को। आप थोड़ी ही देर में देखेंगे कि मसाले का कलर चेंज हो गया है। तो अच्छे से यहाँ पे जब ये पक जाए तो मैंने यहाँ पे लिए सूखी लाल मिर्ची, इसे भी डाल देंगे। तो तीखा यहाँ पे थोड़ा मैंने ज़्यादा रखा है क्योंकि स्पाइसीनेस सबको पसंद है मेरे घर पे। अब ये देखिए मसाले जैसे ही हमारे भुन गए तो लगभग दो चम्मच मैंने इसमें पानी डाला है ताकि ग्रेवी जले ना। अब इसके बाद जो हमने अंडे लिए हैं इसे डाल देंगे। तो सूखे अंडे इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे और अच्छे से इन्हें हम दो मिनट के लिए पकाएँगे क्योंकि मसाला भी हमारा पक गया, अंडा भी हमारा पका हुआ था। तो बस थोड़ा सा और इसे पका लेंगे तो बहुत ही झटपट सी ये हमारी andagravy wali तैयार हो जाएगी। यहाँ पे पहले मैंने सूखा वाला बनाया है दोस्तों, ये देखिए बन के एकदम तैयार हो गई है। और थोड़ा सा हम इस पे धनिया छिड़क देंगे।
तो ये वाला मैंने फ्रेंड्स रोटी के साथ खाने के लिए बनाया है। तो ये मैं एक रेसिपी के साथ दो दो आपको बता बताऊँगी। तो ये वाला जो मैंने अंडा बनाया है, रोटी के साथ खाने के लिए बनाया है। चलिए इसे मैं सर्व कर को दिखाती हूँ आप लोगों को। तो ये मैंने दोनों ट्राई किया था तो बहुत ही टेस्टी लगी थी, सोचा मैं आप लोगों को भी बताऊँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे सूखा वाला ग्रेवी बनाया है। इस तरह से रोटी के साथ खाएँगे ना, बहुत ही टेस्टी लगता है। रोटी पराठे किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलें। और तो देखिए दोस्तों, अब हम gravy wali भी बना लेते हैं। अब यहाँ तक रेसिपी आसान हो गई है तो हम क्या करेंगे, इसी में थोड़ा सा जो हमने मसाला भून के रेडी किया था उसमें पानी ऐड कर देंगे जितना हमें ग्रेवी रखना है। और उसके बाद हमें पाँच मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है ताकि मसाले और पानी अच्छे से पक जाए। और यहाँ पे हमने नमक डाल दिया था तो वीडियो शूट नहीं हो पाई थी। और इसे हम चावल के साथ गर्मा गर्म सर्व करेंगे फ्रेंड्स। तब तक के लिए फ्रेंड्स मैं लेती हूँ अलविदा, रखिए अपना ध्यान। Thanks for watching, bye bye. Didi Ki Recipe देखते रहिए।